हे गाइस व्हाट्स अप तो कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to your own channel Deepak Yadav science academy. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of twenty of August 2020। तो गाइस आज है 20 अगस्त 2020 और है थर्सडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे from the view point of UPSC and other various competitive exams. तो गाइस डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको इन सारी चीज़ों से रिलेटेड पीडीएफ चाहिए और आप देख सकते हैं जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं यहाँ पर हाईलाइट कर दिए गए हैं, या हाईलाइटेड न्यूज़पेपर चाहिए आपको, तो आपको करना क्या है, डाउनलोड करना है टेलीग्राम। टेलीग्राम डाउनलोड करने के बाद सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav I A S academy. आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, एज यू कैन सी, आप क्लिक करोगे तो नीचे ज्वाइन का ऑप्शन आ रहा होगा, ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे नोट्स वगैरह प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। जैसे कि हमारे जो भी चीज़ें हमारे न्यूज़पेपर में प्रेजेंट होती हैं उनका स्टैटिक पोर्शन, उनका कॉन्टेक्स्ट, टर्म्स, फैक्ट्स, ये सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम पर मिल जाती हैं। आप जैसे देख सकते हैं, यहीं से हम डिस्कशन भी करते हैं। और गाइज यहाँ पर आपको और भी सारी चीज़ें मिल जाती हैं। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है अपनी प्रिपरेशन से रिलेटेड, तो आप मुझे इंस्टाग्राम अकाउंट पर फॉलो कर सकते हैं। जो मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है यहाँ पे Deepak underscore one triple zero four के नाम से है, यहाँ पर आप देख रहे हो नीचे डैश लगा हुआ है, और इसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पर अपनी प्रॉब्लम्स को पूछ सकते हैं, ठीक है। और गाइस जो टेलीग्राम का लिंक है वो मैंने टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहले आपका काम है चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन जरूर दबा देना। देन उसके बाद हम लोग देखेंगे अपना न्यूज़पेपर। पेज नंबर वन के ऊपर आते हैं, देखेंगे कौन कौन से आर्टिकल्स हैं जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे पहले देखोगे ये वाला आर्टिकल, इसमें क्या बातें हो रही हैं। जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट सेटअप करने वाली है एक नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी, ठीक है। गवर्नमेंट ने यहाँ पर अनाउंस कर दिया है कि वो एक नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी यानी एनआरए, एक नई बॉडी का सेटअपमेंट होगा। ये बॉडी किस लिए सेटअप करी जा रही है, देख रहे होंगे रिक्रूटमेंट लिखा है। रिक्रूटमेंट क्या होना, यानी कि किसी का जो है मतलब कोई जॉब्स वगैरह के लिए रिक्रूट करना। तो यहाँ पर जो ये रिक्रूटमेंट एजेंसी है ये कंडक्ट कराएगी एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट सीईटी। यहाँ पर एक टेस्ट को कंडक्ट कराएगी, जो भी गवर्नमेंट एग्जाम्स देंगे, जो भी यहाँ पर स्टूडेंट्स होंगे, कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम देगा तो उसके लिए सबसे पहले सीईटी कंडक्ट कराया जाएगा। और वो कौन कराएगा, एनआरए, नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी। तो ये इनिशियली कंडक्ट कराएगी सीईटी तीन सेक्टर्स में। कौन कौन से तीन सेक्टर, जो तीन गवर्नमेंट एग्जाम है जहां पर ये टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा। एक तो है railway recruitment, staff selection commission यानी एसएससी, उसके बाद हमारे बैंकिंग एग्जाम्स। तो यहाँ पर इन्हीं में जो हमारे तीन सेक्टर्स हैं यहाँ पर अब सीईटी भी लागू हो गया है, कॉमन एलिजिबल टेस्ट। और ये कौन लागू करवाएगा, कौन करवाएगा, नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी। तो आप समझ लेना ये नई बॉडी का सेटअपमेंट हो गया है, गवर्नमेंट ने यहाँ पर नई बॉडी बना दी है। नाउ आगे चलते हैं, आगे यहीं पर ही एक और आर्टिकल मिलेगा आपको, ये वाला आर्टिकल देखोगे आप, इसमें supreme court confirm CBI probe into Sushant death. अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने कंफर्म कर दिया कि अब सीबीआई जो है इसकी जांच पड़ताल करे, ठीक है। सुशांत की जो डेथ हुई हमारे, तो इनकी जो अब जांच पड़ताल करें, इनके डेथ के पीछे जो है सही से इसके खोद खोद के इसकी सारी जांच पड़ताल करी जाए। तो यहाँ पर अभी कंफर्म कर दिया गया है, अप्रूव कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। नाउ जो इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो है हमारा सीबीआई। डिस्कस करते हैं सीबीआई को। सबसे पहले चलते हैं टेलीग्राम पर। टेलीग्राम पर सीबीआई के बारे में आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। सीबीआई की फुल फॉर्म आपको क्या मिलेगी? सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन इसकी सीबीआई की फुल फॉर्म है। ये हमारी एक प्रीमियर इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, यानी कि एक हाई लेवल की जो हमारी एजेंसी है। काम क्या है इसका? काम है जितने भी हमारा इकोनॉमिक क्राइम्स हो जाते हैं, ठीक है, इकोनॉमिक से यहाँ पे क्राइम्स हो जाते हैं, स्पेशल क्राइम होते हैं, या फिर करप्शन से रिलेटेड जो क्राइम्स होते हैं, या फिर हाई प्रोफाइल केसेस होते हैं, इनको देखना, इनको इन्वेस्टिगेट करती है कौन सी बॉडी हमारी सीबीआई, यानी कि हाई लेवल के केसेस को देखती है हमारी सीबीआई। और यहाँ पर और क्या चीज़ें आप देखोगे, इसका हेडक्वार्टर इंपॉर्टेंट चीज़ है। किसी भी बॉडी का आप कवर कर रहे हो, कोई भी बॉडी में जैसा कि बताता रहता हूँ आपको, तो उसकी इंपॉर्टेंट चीज़ है उसका हेडक्वार्टर कवर करें, वो कब फॉर्म हुई थी, उसका एम क्या है। तीन चार चीज़ अगर हेड बॉडी के बारे में आप कवर कर लोगे, जो भी स्टैट्यूटरी बॉडी आती है हमारी, तो फिर आप कोई भी क्वेश्चन आएगा यूपीएससी में आप आराम से सॉल्व कर सकोगे। सीबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लोकेटेड है, ये सब मत देखो, न्यू दिल्ली में जाकर लोकेटेड है इसका सीबीआई का हेडक्वार्टर। और अभी आप देखोगे इसके ऋषि कुमार शुक्ला जो हैं वो अभी करंट डायरेक्टरेट हैं यहाँ पर सीबीआई के। ओके, नाउ सीबीआई को कंप्लीट किया हमने, आगे चलते हैं, देखेंगे हमारे लिए और क्या चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट। एक एक छोटी छोटे आर्टिकल्स में से हम लोग इंपॉर्टेंट चीज़ निकाल लेते हैं। आर्टिकल इंपॉर्टेंट तो नहीं है, बट यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो इजिप्टियन मम्मी है, यानी कि तेईस सौ साल पुरानी जो इजिप्टियन मम्मी है, इनको यहाँ पे बचाया गया है, जो कि मतलब फ्लड वगैरह है, बाढ़ वगैरह आ गई है वहाँ पर जयपुर के म्यूजियम में, तो तैर रही थी, फ्लोट कर रही थी ये यहाँ पर जो ये मम्मी है, तो इसको यहाँ पर बचाया गया है। यहाँ पर यही सारी बातें हो रही हैं, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें कुछ हमारे लिए, बस खाली मैंने ऐसा हाईलाइट कर दिया था, आपको एक अंदाज़ा हो जाए। नाउ पेज नंबर थ्री के ऊपर आते हैं। पेज नंबर थ्री के ऊपर ये वाला जो आर्टिकल है मैंने इसलिए हाईलाइट करा है क्योंकि इसका आज एडिटोरियल हम डिस्कस करेंगे कि जो एफबी है यानी कि फेसबुक, फेसबुक अभी के फेसबुक के ऊपर क्या केस चल रहा है अभी आप लोगों को पता ही होगा कि यहाँ पर क्या इशू चल रहा है फेसबुक को लेकर, बीजेपी को लेकर, है ना। हालांकि थोड़ा बहुत पॉलिटिकल पार्टी से रिलेटेड है, बट ये आर्टिकल जो है जानने के लिए आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो इसके बारे में जानेंगे, इनका नाम याद रखना है, इनका नाम का भी काफ़ी ज़्यादा है हमारे पास रोल होने वाला है, अंकी दास, जो कि यहाँ पे पब्लिक पॉलिसी डायरेक्ट, डायरेक्टर हैं फेसबुक पर, ठीक है। फेसबुक की यहाँ पे पब्लिक पॉलिसी डायरेक्टर हैं वो। नाउ चलते हैं आगे, पेज नंबर फाइव के ऊपर आते हैं। पेज नंबर फाइव के ऊपर भी हमारे लिए कोई इंपॉर्टेंट आर्टिकल है नहीं। पेज नंबर सिक्स के ऊपर आते हैं एडिटोरियल। एडिटोरियल होता है हमारे लिए इंपॉर्टेंट, तो आज के एडिटोरियल्स देखेंगे अपने हम अलग तरीके से एडिटोरियल देखते हैं, आप लोगों को पता है हम लोगों का डिस्कशन जो है बिल्कुल अलग रहता है। एडिटोरियल जो है हम सारे जो है आर्टिकल्स वो अलग ही तरीके से डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम ये वाला आर्टिकल देखेंगे, नीड फॉर ट्रांसपेरेंसी।
ये वाला सबसे पहला एडिटोरियल देखेंगे, इसमें बात क्या हो रही है नीड फॉर ट्रांसपेरेंसी में कि जो गवर्नमेंट है must not stall queries related to the operation of PM CARES fund. इसके बारे में हमने कल भी पढ़ा था। अब ये बात हो रही है पीएम केयर फंड से रिलेटेड, ठीक है। पीएम केयर फंड यहाँ पे कल सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अब यहाँ पर कोई भी जो है, जो कैग है हमारा कॉम्प्ट्रोलर ऑडिट जनरल, ठीक है, जिसके बारे में मैंने कल क्वेश्चन भी पूछा था, तो कैग है, कैग अब कोई ऑडिटिंग वगैरह नहीं होगी इसमें, इसके जो पीएम केयर फंड है उसके लिए। यहाँ पर मतलब कि कुछ किस ये कर दिया गया कि जो पीएम केयर का फंड है अभी भी कितना है, ये सब कुछ है, ये सब अभी कोई भी डिस्क्लोज नहीं करा जाएगा, किसी को भी नहीं बताया जाएगा, ऐसा कल सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे लिए कौन कौन सी चीज़ आती है, इंपॉर्टेंट चीज़ आती है हमारे लिए सबसे पहले पीएम केयर फंड्स। यहाँ पे पीएम केयर फंड है क्या, उसके बाद हमारे लिए दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आती है यहाँ पर इस पूरे आर्टिकल में आरटीआई, है ना। आरटीआई का भी बहुत ज़्यादा रोल है क्योंकि आरटीआई वगैरह भी अब यहाँ पर नहीं करी जाएगी, कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। आरटीआई क्या है, राइट टू इन्फॉर्मेशन, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है इस आर्टिकल में और इसको हम डिस्कस करेंगे। चलते हैं वापस अपने टेलीग्राम के ऊपर। टेलीग्राम पर यहाँ पर आपको मिल जाएगा ये पूरा आर्टिकल। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं पीएम केयर फंड को। अब पीएम केयर फंड की फुल फॉर्म क्या है, Prime Minister Citizen Assistance and Relief in Emergency Situation Fund, this is the full form of PM care fund. उसके बाद यहाँ पे क्रिएट करी गई थी, कब इसको क्रिएट बनाया गया था, 28 मार्च 2020 को इसको बनाया गया था। क्यों बनाया गया था? क्योंकि यहाँ पर जो हमारा पेंडेमिक महामारी चल रही थी उस समय, जो कि आज भी चल रही है, ठीक है, कोरोना वायरस जो है वो काफ़ी तेज़ी से फैल रहा था, उसको तो उसके रिगार्डिंग कहा गया इसमें डोनेशन करी जाए। लोगों ने खूब भर भर के डोनेशन करी, खूब पैसा गया इसमें। अब वो पैसा इसलिए गया था कि जो कोविड नाइन्टीन है इससे हम लड़ सकें, यानी कि अपना इंफ्रास्ट्रक्चर हो, हेल्थ सेक्टर हो, इन सबको हम अच्छी तरीके से डेवलप कर सकें, हॉस्पिटल्स वगैरह को हम अच्छी तरीके से डेवलप कर सकें ये पैसा लगाकर, ताकि जो हम ये बीमारी है इससे अच्छी तरीके से हम लड़ सकें, ज़्यादा लोग मरे ना, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर इसको बॉडी को फॉर्म करा गया था। अब ये बॉडी जो है समझ लो फॉर्म हो चुकी है, अब ये बन चुकी है बॉडी। आने वाले टाइम में भी अगर कोई ऐसी सिचुएशन बनती है, ऐसी कोई वायरस लाइक सिचुएशन बनती है, ऐसी कोई बीमारी आती है, डिजीज़ आती है, तो फिर उसके लिए अगर कोई डोनेशन होता है तो वो पीएम केयर फंड में जाएगा। तो ये बॉडी अब यहाँ पर पूरे के पूरे आने वाले टाइम के लिए भी ये बन चुकी है, याद रखो, ठीक है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। नाउ चलते हैं अभी यहाँ पर एक और चीज़ है आरटीआई। अब यार गाइज मैं आपको बताऊँ यहाँ पर कि जो हम पहले डिस्कस करते थे आरटीआई, अब याद रखना जो ट्वेंटी ऑफ अगस्त से मैंने आरटीआई जो है पूरा का पूरा चेंज कर दिया। आरटीआई के ऊपर जो आर्टिकल है इसको मैंने पूरा का पूरा चेंज कर दिया है और इसे और इंटरेस्टिंग बना दिया है, और इंटरेस्टिंग बना दिया है और और ज़्यादा फ्रूटफुल बना दिया है, ठीक है। यानी कि आपको और ज़्यादा फ़ायदा देगा। इस तरीके से मैंने आरटीआई को यहाँ पर आर्टिकल को चेंज कर दिया है। तो आप यहाँ पे ट्वेंटी अगस्त से जो आरटीआई है उसको जो अगर नोट्स बना रहे हो आप, क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे मैसेजेस आते हैं जो कि नोट्स बना रहे होते हैं बच्चे टेलीग्राम से, अच्छी बात है, तो फिर अब वो आरटीआई के ऊपर ध्यान दें जो कि मैंने ट्वेंटी ऑफ अगस्त से जो है डिस्कस करा है। तो जीएस पेपर टू में आएगा आपका राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट। तो राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट का सबसे पहले हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देख लेते हैं।
अब यहाँ पर राइट टू इन्फॉर्मेशन एक फंडामेंटल राइट है जो कि आर्टिकल 19, आर्टिकल 19 वन में आता है हमारे भारतीय संविधान में, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, आर्टिकल 19 में हमारा ये राइट टू इन्फॉर्मेशन आता है। ओके, सेवन, 1976 की बात करें तो जो हमारे Raj Narayan versus state of Uttar Pradesh case, यहाँ पे जो ये केस था इसमें सुप्रीम कोर्ट ने रूल करा और बोला कि जो राइट टू इन्फॉर्मेशन है आरटीआई, ये ट्रीट करा जाएगा एज अ फंडामेंटल राइट, यानी ये कभी ये फंडामेंटल राइट बन जाएगा और ये कौन सा आर्टिकल में आएगा, आर्टिकल 19 के अंडर में इसको बनाया जाएगा। ओके, उसके बाद देखोगे इतिहास कैसे चालू हो गई, इसकी इतिहास आपको याद रखना है, जो बैकग्राउंड है इसका हिस्ट्री 1976 से स्टार्ट हुई। फिर उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे इनैक्ट करा गया राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2005 में इसको इनैक्ट करा गया अच्छी तरीके से। फिर एक्ट 2005 को आप देखोगे यहाँ पर किस लिए है ये पूरा का पूरा एक्ट, आप यहाँ पर इसको आपको पता ही होगा राइट टू इन्फॉर्मेशन, यानी कि जितने भी सिटीज़न हैं इंडिया के, जितने भी यहाँ पर पर्सन हैं इंडिया में, ठीक है, उनका पूरा पूरा हक बनता है, उनके पास अब एक फंडामेंटल राइट है कि वो गवर्नमेंट से अपना क्वेश्चन पूछ सकें, राइट टू इन्फॉर्मेशन, अपनी इन्फॉर्मेशन जान सकें। ये क्यों है यहाँ पर? क्योंकि पीएम केयर फंड का में जितना पैसा है उसके लिए आरटीआई करी जाती है, आरटीआई करी जाएगी यहाँ पर सिटीजन के द्वारा, ठीक है। तो उसके बाद क्या होगा, पीएम केयर फंड का अमाउंट तो बताना पड़ेगा, आरटीआई काफ़ी हुई होगी, लेकिन अब यहाँ पर ऐसी सिचुएशन बन गई है कि आरटीआई का भी कोई रिस्पांस नहीं मिलने वाला, क्योंकि पीएम केयर फंड, पीएम केयर का फंड जो है वो डिस्क्लोज नहीं करा जाएगा, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कल बोल दिया है। ओके, तो यही सारी चीज़ें हैं कि जितने भी यहाँ पर, अ, क्या होगा, आरटीआई फंड से जो गवर्नमेंट से जो है क्या कर सकती है, जो इंडियन सिटीजन है वो यहाँ पर इंफॉर्मेशन मांग सकती है। What type of information can be requested through RTI, important question, ऐसा क्वेश्चन पहले यूपीएससी पूछ चुका है। किस टाइप की इंफॉर्मेशन जो है वो रिक्वेस्ट करी जा सकती है आरटीआई के थ्रू। तो आप देखोगे जो सिटीजन है वो कैसी भी इंफॉर्मेशन, कैसी भी इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट अथॉरिटीज से जो है, अ, डिस्क्लोज करवा सकता है। Some information that can affect the sovereignty and integrity of India is exempted from the purview of RTI. यानी कि अगर कोई यहाँ पर सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी का हनन करती है हमारे इंडिया की, तो वो चीज़ें नहीं बताई जाएंगी आरटीआई में। Okay, this is the thing. उसके बाद ऑब्जेक्टिव्स देखोगे, ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या हैं आरटीआई एक्ट के। सिटीजन्स को पावर देना कि वो गवर्नमेंट से, सरकार से क्वेश्चन कर सके, या फिर एक ट्रांसपेरेंसी को मेंटेन करके रखना, यानी कि जितनी भी चीज़ें हैं वो गवर्नमेंट को पता है, जो चीज़ें वो यहाँ पर सारी पब्लिक को भी पता होनी चाहिए। यही सारी चीज़ें हैं, आप देखोगे यही सारे यहाँ पर ऑब्जेक्टिव्स हैं। उसके बाद काफ़ी सारे प्रोविजंस हैं जो कि यहाँ पर राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2005 में आते हैं। वो प्रोविजन आप देखोगे जो सेक्शन है हमारे, सेक्शन टू एच क्या कहता है यहाँ पर आप देखोगे कि, अ, जो, अ, कि आरटीआई के थ्रू जो है पब्लिक अथॉरिटी से कोई भी बात जो है इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे डिस्क्लोज करवाई जा सकती है। उसके बाद सेक्शन फोर वन बी आप देखोगे जो government has to main Maintain and proactively disclose information, यानी गवर्नमेंट को भी क्या करना पड़ेगा यहाँ पर बराबर जो है यही काम करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को भी अपनी इन्फॉर्मेशन जो है डिस्क्लोज करनी पड़ेगी। फिर सेक्शन सिक्स देखो, यही सारी चीज़ें आपको ईजिली समझ में आ जाएगी आप देखोगे तो कि इन इन्फॉर्मेशन को सिक्योर करना, उसके बाद इन्फॉर्मेशन को प्रोवाइड करना गवर्नमेंट का काम है। सेक्शन एट में कि मिनिमम इन्फॉर्मेशन जो है वो ही यहाँ पर जो है डिस्क्लोजर से बच सकती है, अदरवाइज सारी इन्फॉर्मेशन जो है प्रोवाइड करानी पड़ेगी। फिर सेक्शन एट आप देखोगे यहाँ पर ये भी इन्फॉर्मेशन सही, सारी चीज़ें मेन मेन आर्टिकल ही इन्फॉर्मेशन के बारे में है, राइट टू इन्फॉर्मेशन के बारे में, तो फिर यही सारी चीज़ें पूरे के सेक्शन में यहाँ पर बताई गई हैं। ओके, सिग्निफिकेंस क्या है, वही जो हमने अभी डिस्कस किया ऊपर कि यहाँ पर अभी सिटीज़न जब एक एक तो ट्रांसपेरेंसी मेंटेन होगी तो गवर्नमेंट और सिटीज़न के बीच में ज़्यादा गैप नहीं होगा और सारी चीज़ें जो है वो क्लियर आउट रहेंगी। ये सारे हमारे सिग्निफिकेंस हो जाते हैं आरटीआई के। नाउ चलते हैं अपने न्यूज़पेपर के ऊपर। हमने कवर किया इसमें काफ़ी सारी चीज़ें, इस आर्टिकल से हमने कवर किया पीएम केयर फंड को, आरटीआई को। आप यहाँ पे देखोगे जो आरटीआई है, आरटीआई भी अब यहाँ पर कोई काम नहीं कर रही है, क्योंकि आरटीआई का काम था यहाँ पर कि आरटीआई के थ्रू ही हम लोग क्या कर सकते थे, पीएम केयर फंड का अमाउंट जान सकते थे कि कितना अमाउंट है। ओके, नाउ इसी आर्टिकल में और क्या चीज़ें आती हैं, आप देखोगे जो एग्जैक्ट अमाउंट बताया था डोनेशन का कि वो अभी जो पहले अभी आपको पता होगा कि कहा गया था कि पीएम केयर फंड के अमाउंट से जो है हमारा हेल्थ सेक्टर में डेवलपमेंट करा जाएगा, जो कि अभी तक नहीं हुआ है। ठीक है, वो कितना अमाउंट बताया गया था, इकतीस सौ करोड़ रुपए यहाँ पर स्पेंड करे जाएंगे, खर्च करे जाएंगे वेंटिलेटर्स के ऊपर, माइग्रेंट वर्क वेलफेयर के ऊपर, उनकी वैक्सीन डेवलपमेंट के ऊपर, यहाँ पे ये सारी चीज़ों के ऊपर जो है पैसा खर्च करा जाएगा। इतना पैसा बताया गया था, ये लिया जाएगा पीएम केयर फंड में से, ये भी बताया गया था। लेकिन अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है। जो केसेस हैं वो तेज़ी से राइज अप होते जा रहे हैं। 2.8 मिलियन केसेस हैं यहाँ पर, आप देखोगे चौ चौवन हज़ार से ज़्यादा लोग जो है उनकी डेथ हो चुकी है, काफ़ी ज़्यादा बुरी हालत है। तो गवर्नमेंट को क्या करना है, सारी चीज़ें जो है पब्लिकलाइज करनी है, क्योंकि पब्लिक को भी पता होना चाहिए भाई जनता का ही पैसा है, पब्लिक का ही पैसा है, पब्लिक ने ही डोनेट करा है तो उसको ही जानने का हक नहीं है। ठीक है, तो फिर ये था आर्टिकल, इसके बारे में हमने कंप्लीट करा। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल को यहाँ पर हम देख ले रहे हैं डेटा पावर के बारे में, है ना। ये भी आर्टिकल हाथों हाथ खत्म करते हैं। डेटा पावर ये आर्टिकल है किस चीज़ के बारे में, मैं आपको ऐसे ही बताता हूँ, क्योंकि यहाँ पर ये आर्टिकल हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ हद तक इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना। तो फेसबुक है, फेसबुक यहाँ पे क्वेश्चन क्या बन रहा है, फेसबुक क्या फेवर कर रहा है बीजेपी को, बीजेपी हो या फिर कोई भी कंट्री की रूलिंग पार्टी हो उसको फेवर कर रहा है। देखो एक्चुअली में हुआ क्या है कि अभी हमने पढ़ा था, देखो परसों पढ़ा था कि जो समन चार्ज करा गया है, समन के बारे में मैंने बताया था आपको, एक समन्स था, समन था, याद है आपको। समन चार्ज करा गया है कि जो फेसबुक के ऑफिशियल्स हैं उनको कोर्ट में अपीयर हो, ठीक है, कुछ क्वेश्चन वगैरह करे जाएंगे। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या उठ रहा है कि जो बीजेपी के, जैसे कि 2017 से ऐसा देखा गया है, जो बीजेपी के लीडर्स हैं, कुछ लीडर्स हैं जिन्होंने जो है हेटफुल कंटेंट अपने सोशल मीडिया पे डाला है, हेटफुल कंटेंट जो है डाला है, जो कि यहाँ पर एंटी मुस्लिम्स कंटेंट था, ठीक है, यानी कि मुस्लिम के अगेंस्ट कुछ कंटेंट डाल दिया जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा बवाल भी हुआ इंडिया में, है ना, काफ़ी बार ऐसा हुआ। लेकिन हुआ क्या, ये फेसबुक की साइड से उनका अकाउंट नहीं डिलीट करा गया। कई बार ऐसा हुआ कि उनका जो कंटेंट था उसको डिलीट कर दिया गया, लेकिन अकाउंट नहीं डिलीट करा गया। लेकिन गाइज मेरा मानना यह है कि अगर किसी पर्सन ने, पॉलिटिकल लीडर ने, और वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है फेमस भी है, 1.2 मिलियन फॉलोअर्स हैं, 1 मिलियन फॉलोअर्स हैं, अगर उसने कोई हेटफुल कंटेंट जो है डाल दिया है तो फिर उसको वायरल होने में टाइम नहीं लगेगा, एक घंटे के अंदर वो वायरल हो जाएगा। तो एक घंटे के अंदर अंदर वो बुरी तरह से वायरल हो जाएगा। अब वायरल हो गया तो फिर उसको चाहे फेसबुक डिलीट करे चाहे कुछ भी करे, वो लोगों के पास रहेगा, है ना। तो यहाँ पर ये सिचुएशन बन रही है कि जो फेसबुक है क्या फिर क्या फेवर कर रहा है बीजेपी को, तो इसी के बारे में आर्टिकल है। इसी के बारे में अभी आपने ये पता, आपको ये भी पता होगा जो हमारे डॉक्टर शशि थरूर हैं, उन्होंने सम, उन्होंने भी जो है समन वगैरह दिया था अपनी कमेटी के थ्रू कि जो फेसबुक के ऑफिशियल्स हैं वो अपीयर हों कोर्ट में, लेकिन उनके ऊपर भी यहाँ पर जो है कुछ चार्ज वगैरह लगा दिए गए शशि थरूर थरूर जी के ऊपर, क्या कि जो उन्होंने पैनल है, पैनल को भी, पैनल के रूल्स हैं उनको वायलेट करा है, क्योंकि यहाँ पे इनको पहले पूछताछ कर लेनी चाहिए थे, उसके बाद जो है समन देना चाहिए था, ठीक है, उनको उसके बाद जो है फेसबुक ऑफिशियल से कुछ कहना चाहिए था, लेकिन उन्होंने कोई बिना कुछ पूछे ताछे ऐसा काम कर दिया। चलो वो दूर की बात है। खैर यहाँ पर आपको ये आइडिया होना चाहिए इस पूरे आर्टिकल के बारे में, क्योंकि ये आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है, ट्विटर पे ट्रेंड कर चुका और काफ़ी ज़्यादा फैल चुका है, तो आपको आपको इस बारे में पता होना चाहिए। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल आता है चाइना रशिया के बारे में। China Russia ties as a major determinant. China Russia दोनों के टाइज है, दोनों के रिलेशन है, हमारे काम का नहीं है, ठीक है, क्योंकि इंडिया का क्या रिलेशन हो रहा है इससे, आप इसको अलग तरीके से पढ़ सकते हो। इस मैंने पूरे आर्टिकल को देखा, इस आर्टिकल में कोई भी इंपॉर्टेंट बात नहीं है हमारे लिए, ठीक है, आप भी जाके पढ़ सकते हो, आपके पास न्यूज़पेपर आ जाएगा टेलीग्राम पे, आप भी देखना। उसके बाद लेकिन यहाँ पर एक चीज़ मिल जाती है इंडिया रशिया, तो इसको हम कंबाइन करके पढ़ेंगे Russia India China, R I C आपने नाम भी सुना होगा, काफ़ी बार मैंने आपको हमारे चैनल पे पढ़ाया भी है, ठीक है, आप रेगुलर व्यूअर हो तो आपको पता होगा। नाउ आर आई सी को हम डिस्कस कर ले रहे हैं, ठीक है, जी एस पेपर टू में आएगा इंडिया एंड इट्स नेबर, ठीक है, उसके रिलेशंस हो गए, इंडिया और इंडिया के रिलेशंस हो गए, ये सब यूपीएससी की तरफ से गिवन टॉपिक है। Global groupings, groupings and agreements, ये भी यहाँ पर यूपीएससी की तरफ से गिवन टॉपिक है। आरआईसी एक स्ट्रेटेजिक ग्रुपिंग है। फर्स्ट आप देखोगे ये कब आया था, कब बात करी जाती है नाइनटीन नाइन्टीज़ में, ठीक है। फर्स्ट लुक, फर्स्ट इसने अपना शेप कब लिया था नाइनटीन नाइन्टीज़ में, किसके लीडर के, कौन से लीडरशिप के अंडर में, ठीक है, कौन लीड कर रहा था, लीड कर रहे थे यवगनी प्रिमाकोव, यहाँ पे ये लीड कर रहे थे, एक रशियन पॉलिटिशियन थे, इनके अंडर में ये सारी चीज़ें करी गई, आरआईसी को लेकर आए। जो ग्रुप था ये founded on the basis of ending its sub subservient policy guided by the USA ending old ties with India and fostering the newly discovered friendship with China. Okay, काम क्या था कि नए नए रिलेशनशिप बनाने के लिए इस ये बॉडी लेकर आए, आर आई सी को बनाया कि ताकि जो फॉस्टरिंग कर सकें, फॉस्टरिंग क्या यानी कि बढ़ावा दे सकें किसको, अपने जो रिलेशंस हैं नए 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 रिलेशंस को डिस्कवर कर सकें, इस वजह से इसको लेकर आए। आप देखोगे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या आती है, आर आई सी कंट्रीज़ अगर साथ में मिल जाए, यानी कि रशिया, इंडिया, चाइना साथ में मिलकर ये 19% percent of the global land mass को कवर करती हैं, यानी कि जितने भी हमारे पूरे वर्ल्ड का ग्लोबल लैंड मास है उसमें से 19% ये सिर्फ और सिर्फ ये तीन कंट्री कवर करती हैं। उसके बाद पूरे ग्लोबल जीडीपी में 33% ये भी कवर करते हैं, यानी कि पूरी दुनिया की जीडीपी जो हमारी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उसमें यहाँ पर 33% इन तीनों कंट्रीज़ का कंट्रीब्यूशन है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब यहाँ पर एक और चीज़ आती है, रेलेवेंस क्या है आरआईसी का, ठीक है, इंडिया के लिए यहाँ पर रेलेवेंस क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए। तो आप देखोगे पहले तो स्ट्रेटेजिक बैलेंस, एक बैलेंस बन के रहेगा। एक बॉडी ये भी है जे ए वाई, जे ए आई, ठीक है, जे ए आई कौन सी बॉडी है, इसमें कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं, आप लोगों को अगर पता है तो आप नीचे comment सेक्शन में ज़रूर बताएँ। तो आप यहाँ पर देखोगे जो स्ट्रैटेजिक बैलेंस है वो मेंटेन होकर रहेगा, ठीक है, कंट्रीज़ के बीच में जो है बैलेंस वो मेंटेन होकर रहेगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे कि फोरम ऑफ कोऑपरेशन एक दूसरे से कोऑपरेट होकर रहेंगे। आप देखोगे अगर रेगुलर इन इन तीनों का इंटरेक्शन होगा, रेगुलर इन तीनों की मीटिंग्स वगैरह होंगी, तो फिर क्या होगा, और ज़्यादा चीज़ों को जो है आराम और ज़्यादा अच्छी तरीके से सिचुएशन को देखा जा सकेगा, क्योंकि जितनी ज़्यादा मीटिंग होगी उतनी अच्छी तरीके से ये लोग एक दूसरे को समझ पाएंगे। ओके, ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद आप देखोगे गवर्नेंस ओवर आर्कटिक, आर्कटिक के ऊपर पूरा अच्छी तरीके से इनका गवर्नेंस रहने वाला है। ये तीनों कंट्रीज़ मिलकर यहाँ पर पूरी अच्छी तरीके से उसे गवर्न कर सकती हैं। ये सारी चीज़ें आर आई सी के बारे में। तो आप यहाँ पर ये आर्टिकल, हमारे आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है, बस खाली कुछ चीज़ें थी जो उसका बैकग्राउंड हमने कवर कर लिया, क्योंकि ये आर्टिकल आप देखोगे आपको भी जो है पता चल जाएगा कि हाँ this is not so important. उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आता है contempt powers in the people's name. अब ये गाइस आपको कंटेम्प्ट के नाम से समझ में आ गया होगा, जो प्रशांत भूषण साहब का ये केस था इसी के बारे में है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी अभी तक ये जो है वर्डिक्ट वगैरह सुना दिया है। अब इसका जो है केस अभी अच्छी तरीके से फाइनल हो चुका है। तो उसके बाद यहाँ पे बात हो रही है कंटेम्प्ट पावर पीपल्स नेम, यानी कि जो पिछले हमारी इतिहास है, इस ये भी आर्टिकल जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नहीं। आप यहाँ पर देखोगे क्योंकि आपके पास ये न्यूज़पेपर आने वाला है, यहाँ से यहाँ तक आप चीज़ें देखोगे ये किस चीज़ के बारे में बताई जा रही है, यानी कि जो पिछले हमारे केस हुए हैं, यानी कि पास्ट टाइम में इतिहास में हमारे जो पहले केस हुए हैं और इन चीज़ों से रिलेटेड, तो उन उनके नेम हैं, यहाँ पर उनके नेम बताए गए हैं। तो वही सारी चीज़ें हैं कि जो कंटेम्प्ट पावर है इन द पीपल्स नेम, जो जिस पीपल के नेम में ऐसा कुछ यहाँ पर केस हुआ है उन पीपल के नेम बताए गए हैं और उनके जो केसेस बताए गए हैं। तो आप यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखना चाहो तो देख लो, अदरवाइज यहाँ पे कोई फ़ायदा नहीं है इनका देखना, मैं तो आपको यही कहूँगा। लेकिन कुछ चीज़ें यहाँ पर आप देखोगे जो जजमेंट है, जजमेंट क्या बताता है कि जो ऑब्जेक्ट है कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स का वो यहाँ पे is not afford to protection to जजेस, यानी जज को प्रोटेक्ट करने का यहाँ पर काम नहीं है, प्रोटेक्ट करने का काम है जो सुप्रीम कोर्ट है उसके गौरव सम्मान को प्रोटेक्ट करने का काम है। दैट इज वाई यहाँ पे ये डिसीजन लिया गया है ना, है ना, क्योंकि आपको भी पता होगा ये सिचुएशन क्या बनकर आई है कि जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किस यहाँ पर किस लिए इस्तेमाल करा जाता था, इसलिए इस्तेमाल करा जाता था, इसलिए लाया गया था कि जो सुप्रीम कोर्ट है या फिर कोई भी कोर्ट होता है हमारा, तो उसकी अगर कोई गौरव के ऊपर उंगली उठाता है, उसकी डिग्निटी के ऊपर अगर कोई उंगली उठाता है, तो उसके अगेंस्ट जो है स्टेप उठाना, उसके अगेंस्ट जो है केस चार्ज करना, तो इसके लिए यहाँ पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लाया गया था। तो यही काम यहाँ पे कर रहा है। और जजमेंट के बारे में बताया जा रहा है, जजमेंट भी यही चीज़ें बताता है। इसका ये काम नहीं है कि जज को प्रोटेक्ट करे, ठीक है, जज को प्रोटेक्ट करने का काम नहीं है, लेकिन इसका काम है जो कोर्ट है, कोर्ट की चीज़ों को मेंटेन करके चलना, उसके बाद यहाँ पर जो लॉ है, ये सारी चीज़ें हैं उनको अपहोल्ड करके चलना, जो हमारे कानून वगैरह हैं उनको मेंटेन करके चलना। ओके, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर कि आपसे क्वेश्चन है, जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है हमारा, क्या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है या नहीं, येस और नो, ठीक है। ये दूसरा क्वेश्चन बन गया आपसे, एक क्वेश्चन बन गया आपसे जे ए आई, ठीक है, इसकी ये कौन कौन सी कंट्रीज हैं इसकी यहाँ पे बताइए इसमें। उसके बाद जो कंटेम्प्ट ऑफ जो कोर्ट है वो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है या नहीं, येस और नो में बता दीजिए, बस इतना, ठीक है। इसके बारे में आपको बता चुका हूँ। ओके, नाउ आगे चलते हैं, आगे बात करें इस वाले आर्टिकल की। ये वाला आर्टिकल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें हैं, क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, क्या है कि आप देखोगे ये बताया जा रहा है कि जितने भी हमारे गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ वगैरह हैं वो अच्छी तरीके से अपने ऊपर काम नहीं कर रही हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं है, कोई भी चीज़ वहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल्स कॉलेजेस में कहाँ अच्छी चीज़ होती हैं, ठीक है, अच्छी चीज़ नहीं है बिल्कुल भी, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, पढ़ाई अच्छी नहीं है, कुछ भी अच्छा नहीं है। तो वो क्या कर रहे हैं, वो प्राइवेट जो है हमारे प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ वगैरह हैं उनको इंक्रीज़ कर रहे हैं, ठीक है। प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में ही लोग सबसे ज़्यादा जाते हैं, क्यों जाते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट अच्छा नहीं है। बच्चा गवर्नमेंट, अब माँ बाप अपने बच्चे को गवर्नमेंट स्कूल में क्यों नहीं भेजते, क्योंकि वहाँ का पता है ना क्या हाल है, तभी तो प्राइवेट में पढ़ाते हैं। तो क्या करना पड़ेगा, नीड है, हमें ज़रूरत है कि गवर्नमेंट स्कूल्स गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में हम लोग जो है इस उनके लिए स्टेप उठा सकें। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल आता है आपके लिए ये वाला। ये वाला आर्टिकल हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, आज मैं आपको बता देता हूँ इस वाले आर्टिकल के बारे में। फॉर्मलाइजिंग अ न्यून रियलिटी, ये यूएई और इसराइल के रिलेशन के बारे में। अभी हाल ही में क्या हुआ कि इन्होंने यूएई ने रिकॉग्नाइज करा इसराइल को एज अ स्टेट, क्योंकि अभी तक यहाँ पर as a country as a state यहाँ पर जो है रिकॉग्नाइज कर नहीं करा जा रहा था इसराइल को, कोई नहीं करता था जो इस्लामिक कंट्रीज है। तो इजिप्ट, उसके बाद जॉर्डन, इजिप्ट और जॉर्डन के बाद थर्ड ऐसी अरब कंट्री बनी यूएई जिसने यहाँ पर इसराइल को एज अ स्टेट रिकॉग्नाइज करा, ठीक है। तो यहाँ पर यही सारी बातें हैं और इसी के ऊपर आर्टिकल है। और यहाँ पर ये आर्टिकल जो है ना पेंडिंग आर्टिकल है, आप खुद देखोगे कि यहाँ पर ये आर्टिकल आधा अधूरा है, इसके अंदर जो क्वेश्चन बताया है इन्होंने उसका सॉल्यूशन नहीं बताया इस आर्टिकल में। ये राइटर ने आधा अधूरा राइटर, आधा अधूरा आर्टिकल लिखा है। क्या अब यहाँ पर ये क्वेश्चन बन के आता है, who then benefit for the agreement, यानी कि जो एग्रीमेंट हुआ है यूएई और इसराइल का, इसके बेनिफिट कैसे मिलेगा। और आप यहाँ पर पूरे आर्टिकल में बेनिफिट ढूंढ के बता देना ज़रा मुझे, ठीक है। एक भी बेनिफिट नहीं है, आर्टिकल आधा अधूरा लिखा हुआ है। तो इससे अच्छा आप टेलीग्राम पर जाओ, टेलीग्राम पर आपको इसका पूरा का पूरा आर्टिकल मिल जाएगा। ओके, मैं अभी आपको बताता हूँ ये कहाँ पर मिलेगा। ये अरे आज कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी हैं जो कि मैंने डाल रखी हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देखोगे ये है इंटरनेशनल रिलेशंस यूएई और इसराइल की जो पीस डील हुई है अभी, बायलेटरल ग्रुपिंग्स, एग्रीमेंट्स, ये सारी चीज़ें हैं। तो आप यहाँ पर ये पूरा का पूरा आर्टिकल समझ सकते हो क्या है कि जो कैसे कैसे यहाँ पे रिकॉग्नाइज करा है। अभी तक क्या होता था, इसराइल को कोई एज अ स्टेट रिकॉग्नाइज नहीं करता था। क्यों नहीं करता था, इसके पीछे रीज़न क्या है मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि इसराइल को कहा जाता है कि वो कब्जा कर करके अपना जो है पूरा का पूरा बसा हुआ है, ठीक है। एक पैलेस्टीनियन की जगह थी जो कि यहाँ पे इसराइल कब्जा करके बसा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखोगे इसराइल जो है यहाँ पर ये लोकेटेड है, ये हो गया हमारा इसराइल, कब्जा कर करके बना हुआ है। दैट इज़ वाई यहाँ पर जो है कोई इसे स्टेट नहीं मान रहा था। और आप देख रहे हो अभी भी जो है कब्जा करने की काफ़ी इसने कोशिश करी है। देखोगे यहाँ पर ये सारी चीज़ें हैं, गाजा ट्रिप को कब कब्जा करा इसराइल ने, सिन्हई कैप्चर करा, फिर उसके बाद गोलन हाइट्स को कैप्चर करा, वेस्ट बैंक ईस्ट जेरूसलम को कैप्चर करा, यानी कि ये सब कब्जा कर करके यहाँ पे इसराइल पूरा का पूरा बसा हुआ है। तो कोई इसे ऐसा स्टेट नहीं मानता था, लेकिन अभी यहाँ पर दो स्टेट, दो अरब कंट्रीज है, तो हमारी इस्लामिक कंट्रीज है जो कि इसे स्टेट रिकॉग्नाइज करती थी पहले, कौन कौन से, इजिप्ट और जॉर्डन। अब तीसरी कौन सी आ गई है, यूएई, इसने भी यहाँ पर रिलेशन अपने बढ़ा दिए हैं इसके साथ। तो दैट इज़ वाई ये पूरा का पूरा आर्टिकल इसी के बारे में है। तो आप यहाँ पर जाकर उसके बारे में नोट्स वगैरह देख सकते हैं। पेज नंबर एट के ऊपर आते हैं। पेज नंबर एट पर यहाँ पर आता है हमारे आर्टिकल ये वाला। ये वाला आर्टिकल इंटरेस्टिंग लगा, ये वाला आर्टिकल छुपा हुआ आर्टिकल है और मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। क्या ये कोई समझ नहीं पाएगा। We have no role in Andhra Pradesh decision on capital, ठीक है। सेंटर ने ऐसा बोला है, सेंटर ने क्या बोला है कि हमारे पास कोई, हमारा जो कोई रोल नहीं है आंध्र प्रदेश के डिसीजन के ऊपर, जो आंध्र प्रदेश की कैपिटल है उसके डिसीजन के ऊपर। बताइए आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है, ठीक है। अभी आने, आगे बढ़ने से पहले वीडियो को पॉज करके बता सकते हैं तो बताइए, ठीक है। आंध्र प्रदेश की तीन कैपिटल है, ठीक है, एक कैपिटल नहीं है। अब आपको सुन के सोच रहे होंगे यार तीन कैपिटल है, गलत पढ़ा रहा हूँ क्या मैं, ठीक है, नहीं गलत बिल्कुल नहीं पढ़ा रहा हूँ। आंध्र प्रदेश की तीन कैपिटल है, ठीक है। तो चलो मैं अब इसके बारे में बता देता हूँ। जीएस पेपर टू में आएगा आपका ये। आंध्र प्रदेश का कैपिटल है ये। जो स्टेट है कोई भी स्टेट की, किसी भी स्टेट की तीन कैपिटल हो सकती हैं, कैन हैव थ्री कैपिटल्स, उसकी तीन कैपिटल हो सकती हैं, एक लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल। तो देखोगे विशाखापट्टनम जो है यहाँ पर विच हैज़ इंफ्रास्ट्रक्चर, और इसको कंसीडर करा जाता है, कहा जाता है ये एग्जीक्यूटिव कैपिटल, ठीक है। यहाँ पर विशाखापट्टनम को क्या कहा जाता है, एग्जीक्यूटिव कैपिटल। इसकी दूसरी कैपिटल है आंध्र प्रदेश की अमरावती, अमरावती को कहा जाता है लेजिस्लेटिव कैपिटल। तीसरी कैपिटल है आंध्र प्रदेश की कुरनूल, इसे कहा जाता है जुडिशियल कैपिटल, ठीक है। ये पूरे इंडिया में हमारा ऐसा एक स्टेट, स्टेट है जिसकी यहाँ पर तीन कैपिटल है, ओके। ऐसा यहाँ पे विदेश में भी होता है, विदेश में भी देखोगे तो साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका की भी तीन कैपिटल है, ठीक है। ये चीज़ भी है, देखो प्रिटोरिया की यहाँ पे कैपिटल, साउथ अफ्रीका की तीन कैपिटल, एक तो हो गया प्रिटोरिया, केप टाउन और ब्लोमफेंटेन। तो यहाँ पर ये हमारी तीन कैपिटल इसकी भी हैं। नाउ यहाँ पे आप देखोगे ये कुछ चीज़ें बताई भी जा रही हैं जो आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट का यहाँ पे नोटिफाई करा उन्होंने, जो अमरावती थी ये कैपिटल सिटी थी 2015 में। तो अभी यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है आपके लिए याद रखना, आंध्र प्रदेश की तीन कैपिटल हैं, कोई का एक कैपिटल है, नहीं तीन कैपिटल है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हो जो ऑफिशियल्स हैं उन्हें थोड़ा बहुत आराम मिला, क्योंकि जो गोदावरी का वाटर था वो थोड़ा बहुत नीचे चला गया, क्योंकि अभी तक बाढ़ आई हुई थी, अच्छी तरीके से भरा पड़ा था पानी, अब थोड़ा सा लेवल डाउन हो चुका है। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, ये क्यों पढ़ा रहा हूँ मैं, है ना, ये वाला आर्टिकल क्यों पढ़ा हमने? इंपॉर्टेंट चीज़ है गोदावरी रिवर। गोदावरी रिवर को कवर कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैंने चीज़ों को देखा तो फिर हमारे लिए रिवर भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। जीएस पेपर वन में आता है वाटर रिसोर्सेज गोदावरी रिवर, तो कवर कर लेते हैं ये जीएस पेपर वन, यानी कि ज्योग्राफी में आपके रिलेट हो जाएगा, ज्योग्राफी में आएगा गोदावरी रिवर। तो गोदावरी रिवर जो है राइजेस फ्रॉम त्रिंबकेश्वर, त्रिंबकेश्वर से आती है यानी कि नासिक के पास से, महाराष्ट्र से ये बहती है, और इसकी जो लेंथ है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर, ये हमारी लंबी नदी है। आप देखोगे कि यहाँ पर बे ऑफ बंगाल तक ये जाती है, महाराष्ट्र से बे ऑफ बंगाल तक। उसके बाद इसके कुछ बेसिन्स हैं, बेसिन यहाँ पर आप देखोगे जो गोदावरी बेसिन है ये एक्सटेंड हो जाते हैं, यानी कि चौड़े हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं कहाँ पर, एक्सटेंड बढ़ जाते हैं कहाँ पर, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा में, ठीक है। और स्मॉलर पार्ट्स कहाँ पर, Madhya Pradesh, Karnataka, union territory of Puducherry, ठीक है। यहाँ सब जो है गोदावरी के रिवर के बेसिन जो है वो बढ़ जाते हैं। ट्रिब्यूटरीज, ट्रिब्यूटरीज क्या होती हैं गाइस, सहायक नदी जो होती हैं, है ना। अब ये इसके साथ जो सहायक नदी होती हैं वो कौन कौन सी है, जो इसकी सहायता से यहाँ पर आप देखोगे ये है प्रवरा, पूर्णा, मंजरा और पेंगांगा, वर्धा, वेंगांगा और प्रणहिता, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी ये ट्रिब्यूटरीज हैं, सहायक नदी हैं, ओके। तो इम्पॉर्टेंट था ये, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये यूपीएससी के काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट्स ने ये टॉपिक कवर किया है, इस वजह से मैंने आपको यहाँ पर पढ़ाया। कोई फालतू चीज़ आपको मैं यहाँ पर नहीं पढ़ाता हूँ, जो चीज़ें यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट हैं, जो इंस्टीट्यूट्स कवर करते हैं, जो चीज़ें का कुछ यहाँ पर इफेक्टिव चीज़ है वही कवर करता हूँ। नाउ आप यहाँ पे देखोगे लॉकडाउन ने हिट करा है 9.2 lakh women in need of abortion services, यानी कि 9.2 लाख वीमेन जो हैं उनको ज़रूरत है एबॉर्शन सर्विसेज की। तो यहाँ पे आप समझ सकते हो क्या है ये, बिल्कुल यहाँ पर कहा गया है ये क्राइम बहुत हुआ है वीमेन के साथ लॉकडाउन के टाइम पे। लॉकडाउन के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा वीमेन के साथ क्राइम हुआ है और यहाँ पर सेक्सुअल हैरेसमेंट वगैरह काफ़ी ज़्यादा देखा गया है। Domestic abuse among hurdles faced by them, यानी डोमेस्टिक एब्यूज़ यहाँ पर देखा गया है, उनसे घर में, घर ही घर में यहाँ पर उनके साथ काफ़ी ज़्यादा अत्याचार करा गया है, इससे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं। नाउ नेक्स्ट आपके लिए क्वेश्चन बनता है आज का आपका तीसरा प्रीलिम्स पॉइंटर ईडी, ठीक है। ईडी के बारे में बताओगे, आज का आपका तीसरा ये प्रीलिम्स पॉइंटर है, ठीक है। पहला था जय, दूसरा यहाँ पर क्या दिया था, और उसके बाद यहाँ पर ईडी। एनीवे चलो ठीक है, ईडी आपका तीसरा प्रीलिम्स पॉइंटर क्वेश्चन हो गया प्रीलिम्स का पॉइंट ऑफ व्यू से। नाउ नेक्स्ट आते हैं पेज नंबर इलेवन के ऊपर। आप देखोगे इंडिया ने ऑफर करा है वैक्सीन टू बांग्लादेश, ठीक है। बांग्लादेश के साथ यहाँ पे अब वैक्सीन को ऑफर करा है इंडिया ने। फार्मास्यूटिकल फर्म्स जो है वो कोलेबरेट करेंगी वैक्सीन के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया, यानी कि थोड़े बहुत जो टाइज़ हैं, अगर ऐसा कुछ होगा तो इन दोनों का जो टाइज़ है, रिलेशन है, वो इंप्रूव होंगे। हालांकि अभी काफ़ी ज़्यादा बुरे हैं, बुरे हैं एनआरसी को लेकर और ये सारी चीज़ों को लेकर। उसके बाद ये आर्टिकल देखोगे जो जो बाइडन है विन डेमोक्रेटिक नॉमिनेशन, नॉमिनेशन होता है ना कि पहले जो प्रेसिडेंट के लिए नॉमिनेशन होते हैं, तो वो नॉमिनेशन तो जीत चुके हैं। आप देखते हैं इलेक्शन में क्या होता है, नवंबर में जो इलेक्शन है उसमें क्या होता है। ओके, नाउ आगे चलते हैं, पेज नंबर 15 के ऊपर आते हैं। ये आर्टिकल आता है, ये centre relaxes norms for P F C R E C to lend to discoms, यानी कि सेंटर ने रिलैक्स कर दिए, कुछ नॉर्म्स थे, कुछ रूल्स थे किसमें, ठीक है, पी एफ सी के और आर ई सी के। तो चलो इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं, पी एफ सी और आर ई सी है क्या, ये चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है पूरे के पूरे आर्टिकल में। तो ज़्यादा जोर देंगे हम लोग, ज़्यादा जोर देंगे कॉन्टैक्ट्स, टर्म्स, जितने भी टर्म्स हैं हमारी इकॉनमी टर्म्स हैं, ठीक है। तो ये इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है आपके। तो गाइज यहाँ पे आ गए जीएस पेपर 3 इकोनॉमी। ये ब्रीफ रोल्स बताएगा, what is brief roles of REC and PFC. REC क्या है, इसकी फुल फॉर्म है रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन। ये एक नवरत्न कंपनी है जो कि functioning under the purview of ministry of power. Ministry of power के अंडर में जो है इसको रन करती है ये कंपनी। उसके बाद it takes the role of public infrastructure finance company. यहाँ पे क्या रोल है इसका, पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी का इंडियाज पावर सेक्टर। इंडिया के पावर सेक्टर में एक फाइनेंस कंपनी की तरह ये वर्क करती है और प्रमोट करती है रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोजेक्ट को, यानी कि जो इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोजेक्ट्स होते हैं गांव वगैरह में, उनको जो है अक्रॉस दी इंडिया, पूरे इंडिया में गांव वगैरह में इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोजेक्ट्स को लगाती है। ओके, उसके बाद पीएफसी क्या है, आरईसी हमने कवर किया। पीएफसी है हमारी पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन, ये एक इंडियन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। आप नाम से समझ गए होंगे, फाइनेंस कॉर्पोरेशन है तो फिर पैसे से तो रिलेटेड है ही है। तो ये आता है हमारा नवरत्न कैटेगरी के अंडर में, who wholly owned by the government of India. Navratna category जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा पूरी तरह से ओन करी जाती है। ओके, यहाँ पर ये एक एसेंशियल है state run, uh, state run non banking financial company है, ठीक है, state run non banking financial company, याद रखना नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है जो कि फोकस करती है पावर इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, ठीक है, पावर इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर यहाँ पर फोकस करा जाता है पीएफसी के द्वारा। नाउ इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से दो टर्म्स कंप्लीट हुई। नेक्स्ट आर्टिकल आता है ये, ये भी अच्छा आर्टिकल है। वर्ल्ड बैंक ने यहाँ पे फोरकास्ट करा है कि जो इंडिया का कॉन्ट्रैक्शन है वो और ज़्यादा बुरा होने वाला है, तो हम लोगों को क्रिटिकल रिफॉर्म्स चाहिए। क्रिटिकल रिफॉर्म्स किस किस चीज़ में चाहिए आप देखोगे, health, labour, land skills, finance, यहाँ सब में हम लोग को ज़रूरत चाहिए कि चेंजेस कर सके, क्योंकि जो वायरस चल रहा है इससे रिलेटेड हम लोग चेंजेस कर सकें। इकॉनमी वगैरह भी बहुत बुरी तरीके से डाउन हो चुकी है, जीडीपी बहुत डाउन हो चुकी है। तो यहाँ पर ये वर्ल्ड बैंक ने सारी चीज़ें सजेस्ट करी हैं। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ एक और भी है आपके लिए, वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक के बारे में भी थोड़ी बहुत बातें जान लेते हैं, क्योंकि वर्ल्ड बैंक भी आपके यूपीएससी के सिलेबस में इंक्लूड होता है, तो इसको भी कवर कर लेते हैं हाथों हाथ।
ये आपको मिलेगा टॉपिक। वर्ल्ड बैंक एक हमारा इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि लोन्स वगैरह देता है, ठीक है, grant to the government of poor countries, जो भी हमारी गरीब कंट्रीज वगैरह हैं उनको लोन देता है वर्ल्ड बैंक हमारा। उसके बाद देखोगे इट कंप्राइजेस टू इंस्टीट्यूशंस, इसके अंदर टू इंस्टीट्यूशंस हैं, एक international bank of reconstruction and development और दूसरा इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन। दो यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस हैं इस पूरे वर्ल्ड बैंक में। और आप देखोगे जो world bank most recently stated goal is the reduction of poverty, यानी कि वर्ल्ड बैंक का गोल क्या था, अभी वर्ल्ड बैंक ने अपना गोल डिक्लेयर करा था, उसका गोल यह है, एम यह है कि जो ग्लोबली यानी कि पूरी दुनिया की जो गरीबी है उसको अच्छी तरीके से ख़त्म कर दी जाए। उसके बाद यहाँ पर हेडक्वार्टर इंपॉर्टेंट चीज़ है, हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूएस में वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर है। ओके, हमने कवर किया वर्ल्ड बैंक को भी और वर्ल्ड बैंक के साथ हमने कवर कर लिया है आज का न्यूज़पेपर, कंप्लीट न्यूज़पेपर को। तो गाइज आज का न्यूज़पेपर को कंप्लीट हमने कवर कर लिया है, एनालाइज कर लिया है। उसके बाद आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना, उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करना और टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फेसबुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, सब जगह आप जाकर मुझसे जुड़ सकते हैं। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल, आज के लिए बाय बाय।